आज बात करने जा रहा हूँ agniveer Indian Navy. एक बटे दो हज़ार तेईस बैच निकल चुका है, ऑलरेडी कॉलअप लेटर इशू हो चुके हैं, ज्वाइनिंग इनकी होने वाली। करेंगे S S R two of twenty three. तो यहाँ पर हम वैकेंसीज की बात करेंगे। ये जो वैकेंसीज थी 1365 थी, including female candidate, maximum female candidate 275। And अब हम स्टेज फर्स्ट की बात करें, जो I N E T Indian Navy entrance test होता है, इसमें Indian Navy क्या करती है, ऑनलाइन एग्जाम कंप्यूटर टेस्ट होता है। इसमें Indian Navy आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ कैंडिडेट को लेती है, ताकि उनको बहुत सारे जो मेडिकल आउट होते हैं, बहुत सारे बंदे कहीं फिजिकल आउट होते हैं, वो उनको आसानी हो जाए सिलेक्ट करने में। तो अगर आप 100 मार्क्स का होता है स्टेज फर्स्ट, अगर आपका स्टेज फर्स्ट निकल चुका है, आप ये मत समझना प्लीज़ कि हमारा सिलेक्शन हो गया है। I N E T, I N E T stage first होने के बाद जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट होते हैं वो स्टेज टू में जाते हैं। और शॉर्टलिस्टिंग होती कैसे है वो सारी चीज़ बताता हूँ। एक्चुअली क्या होता है, स्टेट वाइज वैकेंसी निर्धारित होती है, कहाँ से कितनी लेनी, किस स्टेट से लेनी है, उसी के अकॉर्डिंग शॉर्टलिस्टिंग होती है। जब टू स्टेट टू पर जब पहुँचते हैं, सेकंड पर पहुँचते हैं, तो वहाँ पे तीन चीज़ों से, तीन प्रक्रिया से आपको गुजरना पड़ेगा। Written exam, P F T physical fitness test and last medical. जब आपका रिटन एग्जाम होगा, ये एग्जाम तय करेगा आपका, आपका चयन होना है या नहीं। यदि इस एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करते हैं और फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी पास करते हैं, मेडिकल भी पास करते हैं, तो आपका ऑल इंडिया लिस्ट में नाम आना आसान हो जाएगा। और जो लोग सोच रहे हैं कि ये यहाँ पे, जो लोग सोच रहे हैं कि हमने I N A T clear कर लिया, I N E T clear कर लिया और अब हमारा सिलेक्शन हो गया, नहीं। आपको जो झांसा दे रखा है ना कि 4000 वैकेंसी है, 4000 नहीं है, वो इन्हें 1365 में लेना है। एक्चुअली क्या होता है, एक कैंडिडेट होता है जो एक कैंडिडेट को की जगह उन्हें 10 पर्सन लेने होते हैं, वो भी मेडिकल फिटनेस के लिए। तो 1365 के लिए 13,650 कैंडिडेट होना चाहिए उनके पास। किसमें? स्टेज, जो स्टेज फर्स्ट में इतने कैंडिडेट पास चाहिए उन्हें, ठीक है, 13,650 कैंडिडेट पास चाहिए उन्हें, तब कहीं जाके वो स्टेज टू में जाके कोई रिटन में क्लियर होता है, कोई, अ, फि-, फिजिकल में, कोई मेडिकल में, ऐसे ऐसे करके वो लास्टली फाइनली वो 1365 ट्रेनिंग को जाएंगे। अगर ये वीडियो थोड़ा भी समझ में आ जाता है तो भाई सपोर्ट ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।